हलो दोस्तों नमस्कार जी सिंथ म्यूजिका इंस्ट्रूमेंट राणिंग सेंटर नापूर में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो टॉपिक है बिगिनास लोगों के लिए वो टॉपिक ऐसा है कि परफेक् आपको इंपॉर्टेंट देना चाहूंगा कि सेमेटेजर का यूज कीजिए मास्क पहनिए और इतनी ज़दी हो सके आप वैक्सिनेशन जरूर करवा लिजिए सेफ रहें स्ट्रॉंग रहें सुरक्षिक रहें तॉपिक के तरफ लेकिन टॉपिक के तरफ चलने से पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने आलों यह आप देख रहे हैं यह इतना सुंदर सा माइक है इसमें रिवर्प सिस्टम है इको सिस्टम है इसके अंदर एक स्पीकर भी है यह वायरलेस है यह मुझे प्यार के तौफे के रूप में हमारे सब्सक्राइबर ड तो यह चलते हैं हम अपने में टॉपिक की तरफ तो मेरा टॉपिक यह है कि फिंगर की पोजिशन हम कैसे फिक्स करें बिंगनस लोगों के लिए बाकी इंटरमेडियर के लोगों को देखनी की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है तो यह मेरे पास में फ्लूट है मैंने नही लोगों के फिंगर करें तो कुछ लोग क्या करते हैं देखिए ऐसे ऐसे रखते हैं अपर यहां पर यहां पर यह जगे तीन पाट में यहां भी यह सेकेंड़ में और थर्ड में फॉस्ट पार्ट में रखना हम कैसे किया सब्सक्राइब जब आए यह थोड़े सा रिषा और उसके बाद में यह जो मेरा राइट है यहां पर यह सेकेंड पार्ट सेकेंड पार्ट में इसको ऐसे रखते हैं जो कि तरीका बिल्कुल भी गलत नहीं है लेकिन हम जब फास्ट प्रे करते हैं तो फिर वह बराबर फिंगर नहीं हाती है या होल क्लोज में होते हैं दूसरी प्रॉब्लम साती है इसलिए इसको सेकेंड पार्ट पर प्रेस यह रखना है और इस धंग से आपकी पॉदिशन हो जाएगी देख लिए इसके बाद आपके फिंगर भी सही चलेंगी ठीक है तो इस से हमको यह सी मेजर स्केल की फ्लूट प इस फिंगर के नीचे आएगा थमया पर और यह फिंगर हमारी यहां पर रेस्ट भी कर सकती है और यह फिंगर उपर भी रखो नीचे भी रखो कहें भी प्रॉब्लम नहीं है बस इस धंग से आपको पकड़ना है उसके आदमें मान लिए छोटी फ्लूट है यही मिडिल स्क इस बाद में आता है नामबर थोड़ी सी बड़ी प्लूट का यह है मेरे पास में ए बेस फ्लूट में ऊपर के तीन जो नोट है उसको रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं आता यह फिर से आपको बतार हूं यह राइट हैंड की फिंगर है राइट हैंड की फिंगर में यह और इसा है तौका यह है हैं और यह जो आंगे उसका यह दो गागे सब्सक्राइब मेरे पास जो पूठ हर वह राइथ-दे वह ञाएंड की है तो तो देखिए दोस्तों ऐसा पकड़ना इसको उसके लाद मान लेजिए मैंने इसको ऐसा ये सेकेंड रखा इसकेंड रखा उसके ये सेकेंड मेरा आम ही राया आउप तक नहीं पहुंच रहा है मान लीजे तो क्या करूंगा मैं हाथ को थोड़ा सा देखिए रिस्ट मेरी में ऐसी कर रहा हूं ऐसी रिस्ट किया इधर से ऐसा किया तो यह फिंगर देखिए और इदर आगया यहां से यहां तक भी ला सकते फिरंस को दूर की लासा तो यह तो इस फिल्ट कर या अपने तो यह ऐगा और फिर दिरेप्र प्रैटिस करके आपको यह बजाना आए इस धंग से हमको फ्लूट सही धंग से पकड़ने का सीखा तो आपको आगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा और दोस्तों यकी मानिए कि आप सिस्टेमाटिक मैंदा में सीखते हैं तो आपको कोई भी बंदा रोप नहीं सकता अच्छी फ्लूड में जाने से इसके बाद कि मैं आपको ऐसे ही थेयोरी के थोड़े थोड़े लेशन बताऊंगा तो इस लेशन को देखने बाद आप कैसा मैसुस करते हैं क्या लगता है आपकी पोजीशन यहीं गरवड होगी तो आप उसे सुधारिये ठीक करिए और मुझे बताईए कि आपको वीडियो कैसा लाग है वो टॉपिक मुझे बताईए थैंक यू